पोको के F6 डिवाइस के लिए यहाँ पे एक अनदर FlameOS का अपडेट आ चुका है, जो कि रियली में आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। और ये लेटेस्ट वर्जन है हमारा 2.0.102 इंडोनेशियन अपडेट के ऊपर है जो मॉडिफाइड किया गया है। और यहाँ पे क्या कुछ चीज़ें कैसे देखने को मिलती है, क्या क्या कस्टमाइजेशन परफॉर्मेंस है और बेटर एक्सपीरियंस आप कैसे ले सकते हो इस रोम का, वो सारी जानकारी दूंगा। और वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि इसे इंस्टॉल कैसे करना है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब। यहाँ पे अगर इस रोम की बात माने तो भाई रियली में काफ़ी ज़्यादा आपको स्मूथ देखने को मिल जाता है, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आती। जैसे कि आप देखो मैं कई बार नोटिफिकेशन को ड्रॉ करता हूँ, कहीं पे भी कोई लैग देखने को नहीं मिलता। इधर भी मूव करते समय बहुत सारे रोमों में आपको दिखाई दे देता है, बट वो चीज़ें आपको यहाँ पे नोटिस नहीं होती। ऐप्स ओपनिंग हो, क्लोजिंग हो या फिर बाकी अदर चीज़ें हो, यहाँ पे कोई भी दिक्कत है जो नहीं आता। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, मैं काफ़ी क्विक भी कर रहा हूँ तो यहाँ पे कोई भी इशू नहीं आ रहा है। तो स्मूथनेस यहाँ पे रियली में काफ़ी ज़्यादा बेटर देखने को मिलता है, जो कि मुझे अच्छा लगा है। साथ साथ अगर हम आते हैं अपने माई डिवाइस के अंदर और यहाँ पे अगर ओएस के सिक्योरिटी पैच की बात करें तो ये आपको देखने को मिलता है फोर मंथ का, जो कि एंड्रॉयड फिफ्टीन पे रन कर रहा है। और यहाँ पे मैं स्टॉक कर्नल यूज कर रहा हूँ। इंस्टॉलेशन के टाइम पे आपके पास ऑप्शन आता है कि आप इसे रूट करना चाहते हो या नहीं, कस्टम कर्नल डालना है या फिर स्टॉक के साथ जाना है, तो ये सारी चीज़ आप सेलेक्ट कर लेना। बट ना ही मैंने इसे रूट करा है और ना ही मैंने कोई मॉडिफाइड जो एक्स्ट्रा कर्नल वगैरह है वो डाला है। तो मैं स्टॉक के साथ हूँ और विदाउट नन रूटेड हूँ, तो वही चीज़ें मैं यहाँ पे शो करने वाला हूँ। बाकी आप चाहो तो डिफरेंट भी डाल सकते हो और रूट वगैरह भी सिलेक्ट कर सकते हो, जहाँ पे आपको के एस यू और मैजिक्स के ऑप्शन मिलेंगे। ये है इसका एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन, जो कि काफ़ी चीज़ें यहाँ पे मिलती है। बट इससे पहले हम बाकी बेसिक चीज़ों को देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एडिशनल, जहाँ पे मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। सर्कल टू सर्च यहाँ पे दे दिया गया है, तो अच्छी बात है, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आती और आप इसका बेनिफिट है जो ले सकते हो, तो ये प्रॉपर काम करता है। बाकी बैक आते हैं तो आपको game draw, floating window, heart rate वगैरह ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, कॉमन वाले जो कि सही है। यही सर्विस है। बैटरी के अंदर अगर हम इन करें तो यहाँ पे बैटरी का वो फुल चार्ज वाला ऑप्शन मिल जाता है और ये हमारा काम करता है, यानी टॉप स्पीड वाला। स्क्रीन ऑन टाइमिंग भी आपको मिल जाता है और मैंने अच्छा खासा टेस्ट भी कर रखा है इसे, तो प्रॉपर काम कर जाता है। अनदर यहाँ पे आपको फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट वर्किंग मिलता है। डिस्प्ले के अंदर आपके डार्क मोड सारे काम करते हैं, यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन है इंडिविजुअल वाले। अनदर ऑटो ब्राइटनेस सही है, ये पहले से आपका ऑफ रहता है, ऑन कर लेना। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट रहेगा, इसे इसे आप वन या वन ट्वेंटी पे डाल लेना ताकि आपको एक स्मूथ एक्सपीरियंस मिले। बाकी जो डिस्प्ले रेजोल्यूशन है ये आपको बाय डिफॉल्ट सही रहता है, इसमें चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है नोटिफिकेशन पैनल के अंदर वही सारे कॉमन से ऑप्शन, जिसमें कोई खास ज़्यादा चेंज नहीं है, तो ये सारी चीज़ें आपने पहले भी देख रखी है। लॉक स्क्रीन आपको यहाँ पे सिंपल देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पे वॉलपेपर पर्सनलाइज की बात करें तो यहाँ पे हाइपर के सारे वॉलपेपर मिलते ही मिलते हैं, जो कि आप यूज कर सकते हो, इसमें आपको दिक्कत नहीं आती, तो इससे रिलेटेड आपको इशू नहीं होगा। वॉलपेपर के अंदर डायनेमिक का फीचर्स मिल जाता है, जो कि आप जनरेट कर सकते हो। मैंने कई सारे ऑलरेडी जनरेट करके रख रखे हैं, जिन्हें मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। बाकी आप चाहो तो अदर अपना क्रिएट कर सकते हो। बाकी ऑलवेज ऑन वगैरह फिंगरप्रिंट वगैरह देखने को मिलते हैं। यहाँ पे वही डिफॉल्ट वाले एनिमेशन वगैरह आपको जो मिल जाते हैं।
आते हैं हम इसके एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन के ऊपर, जो कि यहाँ पे इसका हब है। मिसलिनियस में आपको देखने को मिल जाता है disable flag secure, max FPS in all app, hide me account, यहाँ पे डिवाइस स्पेक्स आइकन, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल का आपको मिल जाता है, यहाँ पे एक्सटेंडेड पावर मेनू मिल जाता है, यहाँ पे डिवाइस का नेम आप चेंज कर सकते हो, बाकी यहाँ पे डेटा सेवर और स्ट्रीम डीम का ऑप्शन मिलता है। स्वैपिंग के अंदर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं और ये सारे आपके काम करते हैं और इसमें कोई दिक्कत नहीं आती और पहले से ये ऑन नहीं रहता, लेकिन हाँ आप ऑन कर लेना, कुछ चीज़ें आपको ऑफ मिलती हैं। उसके बाद हिडन सेटिंग के अंदर आपको मिलता है नोटिफिकेशन एक्सपेंड वगैरह करने की कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे आपको ये वाला भी ऑप्शन मिल जाता है जो कि फ्लैश लाइट से रिलेटेड है। अनदर यहाँ पे थीम का सर्वर भी दिया गया है जो कि आप देख सकते हो डायरेक्ट चाइना या ग्लोबल पे स्विच कर सकते हो। अनदर यहाँ पे क्विक रिप्लाई, डीपीआई और पर ऐप लैंग्वेज सपोर्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है जो कि कुछ कुछ एप्लीकेशन ही सपोर्ट करते हैं, तो ये चीज़ आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। स्टेटस बार के अंदर आपको क्लॉक के अलग अलग फॉर्मेट मिल जाते हैं, जो भी आपको चाहिए वो आप यूज कर सकते हो और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे दिए गए हैं, तो आपको जैसा भी चाहिए अप्लाई कर लो और लास्ट में यहाँ पे इस तरीके से अप्लाई पे क्लिक कर देना, यहाँ पे आपको बदलाव दिखाई देगा। बाकी कलर नोटिफिकेशन है, हाइड प्राइवेसी डॉट का आइकन है, डिसेबल हैंड्स अप नोटिफिकेशन वगैरह है, वेदर की सेटिंग है। और यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूँगा आपका ई वाई एक बार रिफ्रेश होगा। उसके बाद जो भी आपने क्लॉक सेलेक्ट किया है जो भी नंबर का, उसके हिसाब से आपको चेंज देखने को मिलेगा। देख सकते हो यहाँ पे बदल दिया गया है, तो आपको मैं भी पूरा पूरा ब्लू दिखाई दे रहा होगा, बट मुझे यहाँ पे क्लियरली टाइम देखने को मिल रहा है, मैं भी कैमरे में नजर नहीं आ रहा होगा। तो इस तरीके से जो भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलते हैं उसके अनुसार सेलेक्ट करो, एक बार अप्लाई पे क्लिक कर दो, आपका यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा और आप चेंज देख पाओगे। यहाँ पे आप देख सकते हो फिर से वही वाला मैंने अप्लाई कर दिया, आई थिंक नंबर थ्री, तो वापस से वही आ चुका है, बट आप बदल लेना जो भी आपको अच्छा लगे। यहाँ पे आइकन के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्टाइल मिल जाता है, जो भी आपको रखना है वो आप रख सकते हो। अगर मैं इसे रखता हूँ तो ये चीज़ मुझे अपने लॉक स्क्रीन पे देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, और काम करता है अच्छे तरीके से। बाकी वाईफाई के वही ए वाले साइन मिल जाते हैं, यहाँ पे मोबाइल डेटा का साइन मिल जाता है, यहाँ पे वोल्टी के साइन मिलते हैं और यहाँ पे वो वाईफाई वगैरह के मिलते हैं। बट मैंने मोस्टली रोम के अंदर ये नोटिस किया कि जब आप वोल्टी के साइन को चेंज करते हो ना तो यहाँ पे कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलता। और ये चीज़ मैंने बहुत सारे हाइपर ओएस वाले मोड रोम में नोटिस किया है, चाहे वो पोको एफ फाइव का हो, एफ फोर का हो या फिर एफ सिक्स का हो, ये चीज़ मुझे देखने को मिला है हर जगह पे और वो चीज़ यहाँ पे भी है। इसके बाद यहाँ पे नेविगेशन बटन का स्टाइल जो कि आजकल कोई यूज नहीं करता, और यह परमानेंट अप्लाई का बटन जिस पे आप क्लिक करके जो भी बदलना चाहते हो वो कर सकते हो और आपको जो भी चेंज नहीं हुआ था वो देखने को मिलेगा। बट स्टिल देखो वोल्टी वही तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। अनदर यहाँ पे आइकन स्टाइल तो मैंने आपको शो कर ही दिया, ये है नोटिफिकेशन हिस्ट्री वगैरह जो कि आप सेट कर सकते हो, और ये हमारे मेंटेनर वगैरह और इनके सपोर्ट ग्रुप वगैरह मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ से ज्वाइन हो पाओगे। तो ये सारी चीज़ें हैं, बट एक चीज़ मैंने यहाँ पे बदल रखा है, वो मैं क्यों बदल रखा हूँ वो भी मैं आपको बता दूंगा, आपको नीड लगता है तो बदलना, अदरवाइज रहने देना। वो है हमारे यहाँ पे होम लॉन्चर। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं ऑफिशियल लॉन्चर को अपडेट कर रखा हूँ इसके अंदर, लेकिन ऑफिशियल जैसे आप लॉन्चर अपडेट करते हो ना आपका विजेट्स वगैरह का जो फीचर्स है वो गायब हो जाता है। तो एक बार आप अपना विजेट्स वगैरह सेट कर लेना जो भी आपको सेट करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। उसके बाद आप चाहो तो अपने लॉन्चर को अपडेट कर सकते हो। अपडेट करने का एक ही रीज़न है क्योंकि मुझे यहाँ पे ऐसा फील हो रहा था इस लॉन्चर के साथ कि यहाँ पे भाई जो स्मूथनेस आनी चाहिए ना वो मुझे देखने को नहीं मिल रही थी। हल्का फुल्का यहाँ पे जेस्चर्स वगैरह में, बैक बटन में मुझे फील हो रहा था, जबकि बाकी अदर यूजर से फीडबैक लिया गया तो उनको ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं आई है। तो मैंने पर्सनली अपने लॉन्चर को अपडेट कर लिया, उसके बाद ये प्रॉब्लम है जो मेरी सॉल्व हो गई। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप अपडेट कर लेना, अदरवाइज आपको यहाँ पे अपडेट करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपडेट कर रखा है, सिंपली मैं यहाँ पे अनइंस्टॉल करके दिखाया तो कि सिस्टम डिफॉल्ट जो हमें लॉन्चर मिलता है इसमें क्या क्या चीज़ें रहती है। और यहाँ पे देखो वर्जन की जगह FlameOS भी लिखा हुआ मिलता है। तो अगर मैं यहाँ पे आता हूँ अपने होम स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे जाता हूँ तो आपको देखने को मिल जाता है कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग, जैसे कि ये वाले ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। होम स्क्रीन का सर्च पर आपको देखने को मिल जाता है, रो एंड कॉलम कुछ इस तरीके से आपका शो होता है। इसके बाद यहाँ पे आपको जो विजेट्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल वगैरह मिल जाता है, यहाँ पे सपोर्ट का एक ऑप्शन भी ऐड हो जाता है। और यहाँ पे आने के बाद आपको सर्कल टू सर्च और गूगल असिस्टेंट वगैरह के ऑप्शन भी इनेबल मिलते हैं, जो कि इसके सिस्टम डिफॉल्ट लॉन्चर में है। और अब देखो एक बार मैंने जैसे अपडेट कर लिया, उसके बाद यहाँ पे बैक बटन में मुझे कोई दिक्कत नहीं आ रही है, लेकिन स्टार्टिंग में मुझे दिक्कत आ रहा था, इसलिए मैंने ये चीज़ें की है। तो I hope कि आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगा, क्योंकि जैसे मैंने अपडेट करके बाद डेटा क्लीन किया, अब देखो कि बैक में मुझे कोई इशू नहीं आ रहा है और ना ही जेस्चर्स के अंदर मुझे कोई इशू आ रहा है। और एक काफ़ी अच्छा क्यूट सा यहाँ पे आइकन ऐड किया गया है जो कि गूगल सर्च बार का है, जो कि देखने में भाई रियली में काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग मुझे लगा। आप मुझे बताना इसके बारे में क्या है आपका ओपिनियन। जिस पर टैप करते हैं आपका यहाँ पे जो सर्च बार ओपन हो जाता है। और यहाँ पे मैंने एक बार डेटा क्लीन किया ना, इसकी वजह से थोड़ा सा डिले जैसा आपको यहाँ पे लगा होगा, लेकिन ये नेक्स्ट टाइम से ये कोई भी दिक्कत है जो नहीं करता है। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, फर्स्ट टाइम ये दिक्कत करता है, लेकिन फिर उसके बाद काम करने लग जाता है, कोई भी इशू नहीं आता। तो रोम तो भाई रियली में मुझे काफ़ी अच्छा लगा, आपको यूज भी करना चाहिए, क्योंकि लंबे टाइम के बाद ये अपडेट हमें जो देखने को मिला है FlameOS का। अब रही बात डालना कैसे, वो मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगा। लेकिन रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस, जो कि अभी तक मैंने आपको शो नहीं किया, दिमाग से निकल गया। तो चलिए देखते हैं क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है। तो सिस्टम डिफॉल्ट आपको इतने ही एप्लीकेशन देखने को मिलेंगे और ये है इसका डिफॉल्ट वॉलपेपर, बाकी आप अपने नीड के हिसाब से जो डाल सकते हो। इसके बाद यहाँ पे आप देखो एक की मैंने थोड़ा सेटअप किया, फोटोग्राफ क्लिक किया है, गेमिंग सेटिंग में अल्ट्रा एक्सट्रीम आपको अनलॉक मिलता है, जो कि टेंशन लेने की बात नहीं है। और अब ऑफिशियली ये फीचर्स ऐड हो रहा है Xiaomi की तरफ से, पोको की तरफ से, जो कि अच्छा लगा मुझे। साथ साथ बैटरी ड्रॉप यहाँ पे 31 के बाद मॉर्निंग में आता है 29, जहाँ पे 2% का बैटरी ड्रॉप है 8 आवर्स 8 मिनट के अंदर, जो कि मैं कहूँ अच्छा है। चार्जिंग स्पीड आप देखो 24 मिनट में 67% चला जाता है। और ये है हमारा नॉर्मल टेस्टिंग, फैन वैन सब कुछ बंद था अनटू स्कोर का, जहाँ पे टेम्परेचर गया 48 और यहाँ पे स्कोर थोड़ा सा डाउन है। बट जैसे मैं फ़ैन ऑन कर देता हूँ, उसके बाद मैं जब टेस्टिंग करता हूँ तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है और हीटिंग भी कंट्रोल हो जाता है। तो ये चीज़ मैटर करती है कि आप किस जगह पे कैसे है जो टेस्टिंग कर रहे हो या गेमिंग या परफॉर्मेंस वगैरह कर रहे हो। तो आपका फ़ैन वैन सब कुछ बंद है, गर्मी का माहौल है तो भाई हीट तो देखने को मिलेगा ही और परफॉर्मेंस भी डाउन देखने को मिलेगा। तो ये रिजल्ट काफ़ी अच्छा है और हीटिंग भी काफ़ी से हद तक कंट्रोल है।
इसके बाद यहाँ पे आप देखो गीकबेंच जो कि काफ़ी सही है, बट वहीं पे फ़ैन वैन चालू रहता तो ये और ज़्यादा बेटर रिजल्ट शो करता। ये है नॉर्मल टेस्टिंग का, जहाँ पे आप देख सकते हो कि थ्रोटल कर गया है और फ़ैन वैन ऑफ था मेरा। लेकिन उसके बाद जैसे ही मैंने गेम टर्बो में डाला, फ़ैन में रखा और बूस्ट मोड ऑन कर दिया गेम टर्बो का, तब यहाँ पे रिजल्ट ओवरऑल काफ़ी अच्छा है, बट हल्का फुल्का थ्रोटल देखने को मिल रहा है। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे गेम टर्बो का जो बूस्ट मोड है उसे ऑफ कर देता हूँ, वाइल्ड मोड को ऑफ करता हूँ, सिर्फ गेम टर्बो में डाल के यूज करता हूँ, तो यहाँ पे चार लाख तीन हज़ार मैक्स गया है और यहाँ पे तीन लाख छिहत्तर हज़ार है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है और ये मुझे रियली में अच्छा लगा है। तो जब भी आप गेम प्ले करो, गेमिंग वगैरह करो, कुछ भी करो, हैवी टास्क वगैरह, तो भाई कम से कम फ़ैन कूलर वगैरह ऑन रखना, तब ज़्यादा आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा आज के टाइम में, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है अभी के टाइम पे। तो देखो आपको एल वन का सपोर्ट मिल जाता है, डिवाइस आपको सर्टिफाइड मिल जाता है, साथ साथ बैंकिंग ऐप वगैरह यूज कर पाओगे, ये दोनों आपके पास मिलते हैं तो इशू नहीं आती। फोटो स्टोरेज भी आपको यहाँ पे अनलॉक मिल जाता है और साथ साथ यहाँ पे मैंने कैमरा वगैरह और भी चेक किया है तो वो भी सही तरीके से काम कर रहा है। और हाँ, यहाँ पे Dolby Vision H D R ten ten plus वगैरह का भी ऑप्शन आपको मिलता है, तो इससे रिलेटेड आपको दिक्कत नहीं आने वाली। रही बात यहाँ पे पावर मेनू की, तो पावर मेनू की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है नया ई यू आई और एडवांस पावर मेनू, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। बाकी यहाँ पे अगर फ्लैश लाइट वगैरह के फीचर्स की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो ये फीचर्स भी आपका यहाँ पे एक्टिवेट रहता है, क्योंकि लेटेस्ट हाइपर ओएस हमारा है, जिसमें भी आपको इशू नहीं आती। तो आई होप कि मैंने सारा डिटेल आपको शो कर दिया है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, डाउनलोड लिंक वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा। चलिए देख लेते हैं इसे इंस्टॉल कैसे करना है अपने फ़ोन के अंदर, ताकि आपको दिक्कत ना आए। हाइब्रिड रोम को फ्लैश करने के दो तरीके होते हैं, या तो twrp मेथड या फिर पीसी मेथड। तो यहाँ पे पहले twrp देखेंगे फिर पीसी। सबसे पहले फ़ोन को ऑफ करना है, पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपके फ़ोन का रिकवरी ओपन हो जाएगा। जो भी रिकमेंडेड रिकवरी रहेगा उसी का यूज करना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर जो रोम है उसे ब्राउज करना है, सेलेक्ट करके स्वाइप कर देना है। मे भी कुछ रोम में है जो परमिशन मांगता है कि आपको रूट करना है या नहीं, कर्नल फ्लैश करना है या नहीं, तो अगर आता है तो वॉल्यूम अप डाउन का और पावर बटन का यूज करते हुए आप अपना कमांड रन करवा सकते हो और फ्लैश करवा सकते हो, अदरवाइज सिंपली फ्लैश हो जाएगा। अगर फ्लैशिंग के टाइम में कोई भी एरर आता है तो आप सिंपल रिबूट टू रिकवरी करके रोम को रीफ्लैश करो, और ऐसे सिचुएशन में सम टाइम आपका जो twrp या OrangeFox है वो रिप्लेस हो जाएगा किसी और रिकवरी के साथ, तो उसी रिकवरी का यूज करते हुए आप रोम को फिर से रिफ्लैश कर देना। ध्यान रखना कि आपका रोम सक्सेसफुली फ्लैश होना चाहिए, चाहे वो रिकमेंडेड रिकवरी हो या जो रिप्लेस हुआ है उसके हेल्प से हो। जब कंप्लीट फ्लैश होता है तब एक बार रिबूट टू रिकवरी कर लेना और फाइनल फॉर्मेट कर देना। फॉर्मेट करने के बाद जैसे आप रिबूट करोगे कुछ ही मिनट में आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। ये था हमारा twrp मेथड। अब बात करते हैं पीसी मेथड की। तो उसके लिए फिर से आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो करेगा। अब पीसी पे आना है, जो भी आपका हाइब्रिड रोम है उसे आपको अनजिप कर लेना है। अनजिप करने के बाद उसमें मे भी कई बार आपको इंस्टॉलर फाइल एक देखने को मिलेगा, कई बार चार पाँच देखने को मिलेगा, तो अपने हिसाब से इंस्टॉलर फाइल को पिक कर लेना। और पिक करने के बाद जैसे ही आप इंस्टॉलर को रन करते हो तो कोई सिंपल रोम रहता है तो वो इजीली फ्लैश होने लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं करता। लेकिन कोई भी ऐसा एडवांस रोम रहता है तो उसमें आपको पूछता है कि आपको रोम को डिवाइस को रूट करना है या नहीं। तो उसके अनुसार ऑप्शन आते हैं, जैसे कि यहाँ पे है वन और टू, तो आप अपने नीड के हिसाब से पिक कर सकते हो। अगर आपको रूट करना है तो वन क्लिक करके इंटर कर दो, अगर आपको नहीं करना है तो टू क्लिक करके इंटर कर दो। जैसे कि मैंने वन किया, तो अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको क्या से रूट करना है, मैजिक्स या के एस यू नेक्स्ट या फिर के एस यू। तो ए बी सी का ऑप्शन है, अपने हिसाब से आप पिक कर सकते हो। मैं यहाँ पे एग्जांपल के रूप में कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही नेक्स्ट करूँगा उसके बाद आप देखोगे फ्लैश होने लग गया और फिर से पूछ रहा है कि आपको स्टॉक कर्नल डालना है या फिर कस्टम डालना है। तो आप अपने नीड के हिसाब से फिर से यहाँ पे डी और ई में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि ई। अब यहाँ पे कस्टम में दो है, एक आई एस है, एक आर के है। तो उसके अनुसार आप एफ जी जो भी चाहो, मैं यहाँ पे एग्जाम्पल में क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करूंगा अब यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, अब ये फ्लैश करना चालू कर देगा। तो ये जो फ्लैश चालू हो रहा है ना, ये नॉर्मल रोम में ऐसे ही फ्लैश होने लग जाता है विदाउट कुछ पूछे हुए। तो जब तक ये फ्लैश होता है आपको वेट करना है, बैठ जाना है। उसका लास्ट में मैं भी आपसे पूछेगा कि इंटरनल फॉर्मेट करना है या नहीं, तो यस कर देना और इंटर कर देना, क्योंकि ये कंपलसरी होता है। जैसे आपका इंटरनल फॉर्मेट होगा आपका कमांड विंडो क्लोज हो जाएगा, फ़ोन ऑफ होके ऑन होगा और कुछ ही मिनट में आपको बूट एनिमेशन लोगो वगैरह देखने को मिलेगा और आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है, बस फॉलो करते जाना है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।